Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम स्टार्ट करेंगे Morphology of flowering plants में inflorescence. इस चैप्टर में हम रूट, स्टेम एंड जो लीफ है ये पार्ट हम कवर कर चुके हैं। वो तीनों लेक्चर्स आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे। इस चैप्टर का अलग से प्लेलिस्ट बना है जिसमें आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। और class 11th biology के कई चैप्टर्स मैंने डिस्कस किए हैं, उनके भी अलग से प्लेलिस्ट हैं और उन प्लेलिस्ट में आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे और नोट्स भी मिल जाएंगे। तो चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं Morphology of flowering plants और इसमें inflorescence क्या है। तो inflorescence होता क्या है? Inflorescence यानी कि जो फ्लोरल एक्सिस पे फ्लावर्स का अरेंजमेंट होगा उसे कहा जाता है inflorescence. हम एक डायग्राम देखेंगे और उस डायग्राम में आपको इजीली समझ में आएगा कि फ्लोरल एक्सिस क्या है और किस तरीके से अरेंजमेंट होता है। तो बस डेफिनेशन आपको याद रखना है, the arrangement of flowers on the floral axis it's termed as inflorescence. अब जो फ्लावर्स का अरेंजमेंट है फ्लोरल एक्सिस पे उसे कहा जाता है inflorescence. यहाँ पे दो चीज़ें याद रखनी है, फ्लोरल एक्सिस को पेडंकल भी कहा जाता है और स्टॉक ऑफ फ्लावर को पेडिसिल भी कहा जाता है। डायग्राम देखते हैं, डायग्राम में इजीली आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो यहाँ पे एक डायग्राम देखिए, यहाँ पे मैंने स्टेम एंड फ्लावर्स बनाए हुए हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये मेन स्टेम है, यही मेन स्टेम को कहा जाएगा फ्लोरल एक्सिस। इस फ्लोरल एक्सिस पे क्या है कि बहुत सारे और छोटे-छोटे स्टेम हैं जिनके ऊपर की फ्लावर्स का अरेंजमेंट है। तो ये जो फ्लोरल एक्सिस है इसी पे इन पूरे फ्लावर्स का जो अरेंजमेंट है उसे कहा जाता है inflorescence. ये जो मेन फ्लोरल एक्सिस है इसे पेडंकल भी कहते हैं। और यहाँ पे जो, अ, फ्लोरल एक्सिस के ऊपर और छोटे-छोटे जो स्टेम निकले हुए हैं इन्हें कहा जाता है पेडिसिल, यानी कि फ्लावर स्टॉक, और उनके ऊपर है फ्लावर्स। तो इस डायग्राम के थ्रू आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि inflorescence क्या है, पेडंकल क्या है और पेडिसिल क्या है। इनका डिफाइन-, डेफिनेशन भी देख लेते हैं कि पेडंकल का डेफिनेशन अगर कभी आता है तो क्या लिखेंगे। तो the stem that bears a single flower और an inflorescence is called peduncle. वो स्टेम जिसमें कि एक सिंगल फ्लावर होगा या वो स्टेम जिससे, जिससे कि inflorescence बन रहा है उसे कहेंगे पेडंकल। तो यहाँ पे देख लीजिए, ये हो गया पेडंकल, यानी कि जो फ्लोरल एक्सिस उस पर एक सिंगल फ्लावर है और इसी के ऊपर पूरे फ्लावर्स, अ, स्टेम के साथ अरेंज हैं जो कि एक inflorescence बना रहे हैं। तो ये हो गया इसका डेफिनेशन। और पेडिसिल क्या होगा? The peduncle of an inflorescence may have smaller stems called pedicels. अब जो पेडंकल है उस, अ, inflorescence का, उस पर क्या होता है कि छोटे-छोटे स्टेम्स होते हैं जिसे पेडिसिल कहेंगे। जैसा कि हमने डायग्राम में देखा कि ये हो गया आपका पेडंकल, इस पे छोटे-छोटे स्टेम्स हैं जिसे कहा जाता है पेडिसिल। तो इतनी चीज़ें यहाँ पे याद रखनी है। इसके बाद हम देखेंगे कि types of inflorescence क्या है। यहाँ पे two main types of inflorescence हमें पढ़ना है। सबसे पहला आता है आपका रेसिमोज और दूसरा है साइमोज। तो रेसिमोज में क्या होता है कि रेसिमोज टाइप का जो inflorescence होता है इसमें मेन जो एक्सिस है वो कंटिन्यूस करते, कंटिन्यूली क्या करता है, ग्रो करता रहता है, तो उसका ग्रोथ अनलिमिटेड होता है। और जो फ्लावर्स हैं वो लेटरली बॉर्न होंगे और वो भी एक्रोपेटल सक्सेशन या एक्रोपेटल मैनर में। तो इसका एग्जाम्पल हो गया रेडिश और मस्टर्ड। डायग्राम में दिखाऊंगी जिसमें आपको इजीली समझ में आएगा कि क्या होता है, इसमें किस तरीके का अरेंजमेंट होता है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए क्या दिख रहा है हमें, एक डायग्राम है, इसमें ये दिख रहा है कि ये मेन एक्सिस है जो कि पेडंकल है। इसका ग्रोथ क्या होता है, यहाँ से ऊपर से इसका ग्रोथ होता रहता है, होता रहता है और वो अनलिमिटेड ग्रो करता रहता है, उसकी ग्रोथ कंटिन्यूस होती रहती है। इसके साथ साथ अब यहाँ पे जो फ्लावर्स हैं वो एक्रोपेटल ऑर्डर में है। किस तरीके से हैं तो हम अगर देखें तो नीचे की तरफ हमें बड़े-बड़े फ्लावर्स दिख रहे हैं, ऊपर छोटे-छोटे जो अभी न्यू बन रहे हैं वो हैं। तो इस अरेंजमेंट में क्या होता है कि जो ओल्ड फ्लावर्स हैं वो बेस पे रहेंगे और जो यंग फ्लावर्स हैं वो टॉप पे रहेंगे। इसी मैनर में अगर यहाँ पे और भी फ्लावर्स आते हैं तो ऊपर की तरफ वो और न्यू वाले होंगे और ये ओल्ड वाले हो जाएंगे। तो इस तरीके का जो अरेंजमेंट है उसे कहा जाता है एक्रोपेटल सक्सेशन या एक्रोपेटल मैनर में ये पूरा अरेंजमेंट है। तीन चीज़ें यहाँ पे याद रखनी है आपको। सबसे पहला तो याद रखना है कि जो ओल्ड फ्लावर है वो बेस पे होता है, यंग फ्लावर्स टॉप पे होंगे और जो फ्लोरल एक्सिस है उसका अनलिमिटेड ग्रोथ होगा। तो जैसा कि मैंने डायग्राम में समझाया है, आपको इजीली समझ में आ गया होगा। अब हम देखेंगे जो सेकेंड टाइप है, सेकेंड टाइप है आपका, अ, साइमोस। तो बात कर लेते हैं साइमोस टाइप ऑफ inflorescence की। इसमें क्या होता है, तो ये साइमोस टाइप ऑफ inflorescence में क्या होता है कि मेन एक्सिस टर्मिनेट हो जाता है एक फ्लावर के रूप में, यानी कि उस पर एक फ्लावर आ जाएगा और इसलिए उसकी जो ग्रोथ होती है वो लिमिटेड होती है, वो अनलिमिटेड ग्रोथ नहीं करेगा। और फ्लावर्स इसमें जो बॉर्न होंगे ना वो बेसीपेटल ऑर्डर में होंगे। एग्जाम्पल इसका हो जाएगा जैस्मिन और बोगनवेलिया। अब मैं एक यहाँ पे डायग्राम दिखाऊंगी जिसमें आपको इजीली इसका अरेंजमेंट समझ में आएगा कि ये होता क्या है। यहाँ पे देखिए हमने एक डायग्राम बनाया है। ये आपका हो गया जो मेन एक्सिस है। मेन एक्सिस में हम देख रहे हैं कि एक फ्लावर आ गया है, यानी कि इसका ग्रोथ इस फ्लावर के आने के बाद रुक जाएगा और ये फ्लावर आने के बाद ये और कंटिन्यूसली ग्रो नहीं करेगा। उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो और स्टेम्स लगे हैं इस मेन एक्सिस पे, इन स्टेम्स में न्यू फ्लावर्स आ रहे हैं। यानी कि इसमें क्या हो रहा है, इसमें ये हो रहा है कि जो ओल्ड फ्लावर्स है वो टॉप पे हैं और जो न्यू, अ, यंग फ्लावर्स हैं वो नीचे हैं, यानी कि, अ, ओल्ड फ्लावर्स से नीचे बेस बोल सकते हैं कि बेस की तरफ है। तो इस अरेंजमेंट में यही हो रहा है कि ओल्ड फ्लावर्स टॉप पे है और यंग फ्लावर्स बेस में है। तो इस टाइप का जो अरेंजमेंट हो रहा है उसे कहेंगे बेसीपेटल ऑर्डर।
तो याद रखिएगा साइमोज टाइप में क्या होता है कि मेन एक्सिस का ग्रोथ टर्मिनेट हो जा, रुक जाता है, यानी वहाँ पे एक फ्लावर आ जाएगा और इनमें जो फ्लावर्स अरेंज होंगे वो बेसिपेटल ऑर्डर में होंगे। और यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल्स बता ही दिया है कि जैस्मिन एंड बोगनवेलिया। तो टाइप ऑफ inflorescence में बस इतना ही पढ़ना है आपको, inflorescence का डेफिनेशन याद रखना है और कितने टाइप्स हैं और उन टाइप्स में किस तरीके का क्या अरेंजमेंट है, इन चीज़ों को आपको याद रखना है। तो इस चैप्टर का जो नेक्स्ट लेक्चर में लेके आऊँगी उसमें हम डिस्कस करेंगे द फ्लावर, और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है द फ्लावर। तो उम्मीद है आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा, नोट्स इजीली समझ में आए होंगे।